Hello genius students, welcome to Edumitra. So today I am here with the fourth and last part of class 8 science book chapter 3, which is synthetic fibers and plastics. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर को हम फोर्थ पार्ट में कवर करेंगे, तो आज बेसिकली हम इसके फोर्थ और लास्ट पार्ट को देखने जा रहे हैं। तो अगर आप Synthetic Fibres and Plastic के लेक्चर को पहली बार अटेंड कर रहे हो तो जाके पहले आप इसका फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पार्ट अटेंड कर लो, तभी आप आके इसका फोर्थ पार्ट देखो, तभी जाके आपको इस चैप्टर का कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग हो पाएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जाके फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Class 8 का सारे के सारे सब्जेक्ट का, या तो मैथ है, साइंस है, सोशल स्टडीज़ है, सारे के सारे सब्जेक्ट का आपको lectures हमारे चैनल पे मिल जाएगा। तो चलिए आज देखते हैं इसके फोर्थ और लास्ट पार्ट के बारे में, और हम कंटिन्यू करेंगे वहाँ से जहाँ हमने थर्ड लेक्चर में पढ़ा था उसके बाद। ओके, तो थर्ड लेक्चर में हमने कहाँ तक पढ़ा था? हमने पढ़ा था plastic is light, strong and durable तक। तो आज हमारा फर्स्ट टॉपिक क्या है? आज हमारा फर्स्ट टॉपिक है plastic are poor conductors. Okay, so plastics are poor conductor. Plastic जो होते हैं वो पुअर कंडक्टर होते हैं। वो हमने देखा था बेसिकली कंडक्शन क्या होता है, आपको पता होगा बेसिकली। सो plastics क्या होता है, वो पुअर कंडक्टर्स होते हैं, वो कंडक्ट नहीं करते हैं क्या, वो भी देखते हैं। तो हमने क्या देखा था कि plastics पुअर कंडक्टर हैं हीट के और इलेक्ट्रिसिटी के। ना ही प्लास्टिक से हीट पास कर पाता है और ना ही इलेक्ट्रिसिटी पास कर पाती है। लेकिन मेटल्स देखें और आयरन देखें तो आयरन से हीट भी पास करता है और उससे इलेक्ट्रिसिटी भी पास करती है। जैसे कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, बहुत सारे मेटल्स हैं, सारे के सारे मेटल से क्या होता है, हीट पास करती है और इलेक्ट्रिसिटी पास करती है। लेकिन plastics क्या है, पुअर कंडक्टर है किसका, हीट का, उसे इलेक्ट्रिसिटी और हीट पास नहीं करता है। ओके, तो that is why electrical wire has a plastic covering and handles of screwdrivers are made of plastic. तो इसीलिए प्लास्टिक के जो वायर होते हैं, जो हमारे पास इलेक्ट्रिक वायर होता है, या तो एल्यूमिनियम के बने होते हैं या तो कॉपर के बने होते हैं। ओके, तो उनमें क्या होता है, कवरिंग होता है, उसको कवर किया जाता है प्लास्टिक के, बेसिकली उस पर कवरिंग जो होता है उसको ढका जाता है प्लास्टिक से। क्यों? क्योंकि वो उनका शॉक प्रूफ हो सके, उनका शॉक लोगों को ना लग सके। क्यों? क्योंकि plastic poor conductors of heat है, उसके आसपास हीट या इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं कर सकता। और जो स्क्रू ड्राइवर्स होता है, जिसको बेसिकली पेंच वगैरह, नट्स वगैरह जो टाइट करने के लिए जिसका यूज़ किया जाता है, उसका जो हैंडल होता है उसका भी प्लास्टिक से बनाया जाता है, क्योंकि वो शॉक प्रूफ रह सके। Okay, so as mentioned above, handle of frying pans are also made up of plastic. Frying pan का जो हैंडल होता है वो भी प्लास्टिक से बने होता है। क्यों? क्योंकि वो bad conductor, poor conductor of heat होता है, उसका हीट अच्छे पूरी तरह से उसमें पास नहीं होता है, तो जो भी पर्सन खाना बना रहा है उसका हाथ नहीं जलेगा अगर वो हैंडल से उसका काम करता है। ओके, तो यहाँ कुछ फैक्ट दिया हुआ है, डू यू नो, क्या आप जानते हो? Plastic find extensive use in the health care industries. Plastic का हेल्थ केयर इंडस्ट्रीज में बहुत बड़ा यूज़ है। क्या क्या है? टैबलेट्स को यानी दवाइयों को पैक करना, threads use for stitching wounds यानी जो घाव वगैरह जो जख्म वगैरह लग जाती है, टाँका के बारे में तो आपने सुना ही होगा, जो स्टिचेस लगते हैं हमारे वुंड्स पे, हमारे घावों पे, उनको स्टिच लगाने के लिए भी हम थ्रेड्स जो यूज करते हैं वो प्लास्टिक से बने होते हैं। सिरिंजेस, जो, जो सिरिंज होता है जो से हम इंजेक्शन लेते हैं, डॉक्टर के ग्लव्स होते हैं वो भी प्लास्टिक के होते हैं। और बहुत सारे मेडिकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि प्लास्टिक से बने होते हैं। जो प्लास्टिक है जो हेल्थ केयर इंडस्ट्री में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। Okay, special plastic cookware is use in microwave oven for cooking food. जो बहुत स्पेशल टाइप ऑफ प्लास्टिक होते हैं उनका एग्जाम हम माइक्रोवेव, उसका यूज़ हम माइक्रोवेव के ओवन में करते हैं जिससे हम खाना बनाते हैं। So in microwave oven the heat cooks the food but does not affect the plastic vessel. जो हीट है वो क्या करता है, माइक्रोवेव ओवन में खाने को तो पका देता है लेकिन प्लास्टिक को क्या करता है वो नहीं पहुंचाता है क्षति, ठीक है। लेकिन व्हाट हैपन, लेकिन जो हमारा क्या होता है, लेकिन जो हमारा अगर वो मेटालिक बर्तन होगा तो उसमें क्या होगा, वो हीट प्रोड्यूस कर लेगा और हमारे हाथ जलने का चांसेस है। इसीलिए हम क्या करते हैं, प्लास्टिक के बर्तन हम यूज़ करते हैं in the microwave oven. Teflon, तो टेफ्लॉन क्या होता है इसके बारे में आपको पता होगा लेकिन आपने कभी इस पर ध्यान नहीं दिया। तो आपके घर में जो बर्तन आते हैं आजकल बहुत सारे ब्रांड्स के, जिस पर क्या होता है नॉन स्टिक बर्तन, ठीक है, तो उस पर एक कोटिंग किया जाता है, उस पर एक स्पेशल प्लास्टिक की जो बर्तन होते हैं उसके ऊपर जो लेयर्स ऑफ कोटिंग की जाती है एक प्लास्टिक की, ठीक है, that is known as what, that is known as Teflon, ठीक है। पहले इसमें सेरेमिक कोटिंग होती थी लेकिन बाद में इसमें व्हाट हम टेफ्लॉन कोटिंग करने लगे। ओके, किस लिए ऐसा किया जाता है कि जो ऑयल और वाटर है वो या कोई भी खाना फूड मटेरियल जो इससे चिपके ना, इसीलिए तो हम इसे नॉन स्टिक बोलते हैं क्योंकि इसमें कुछ चीज़ नहीं चिपकता है। और इस ये कोटिंग की जाती है कुकवेयर में किसकी, टेफ्लॉन की, जिसके कारण ही कोई भी फूड आइटम जो होता है वो नहीं चिपक पाता है हमारा। Okay, so let's move on. और एक और है फायर प्रूफ प्लास्टिक। कुछ ऐसे भी प्लास्टिक होते हैं जो फायर प्रूफ होते हैं। कैसे? Although synthetic fibre catches fire easily, कुछ सिंथेटिक फाइबर्स क्या होता है वो फायर को अच्छे से क्या होता है कि वो ईजिली बहुत आसानी से आग को पकड़ लेता है। यही सिंथेटिक फाइबर्स का हमने पढ़ा था कि डिसएडवांटेज है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात है आप जानो प्लास्टिक के बारे में कि यूनिफॉर्म जो कपड़े जो फायरमैन पहनते हैं, जो फायर ब्रिगेड वाले लोग होते हैं जो आग बुझाते हैं, वो भी एक टाइप ऑफ प्लास्टिक का ही होता है, दैट इज मेलामाइन। उस प्लास्टिक का नाम क्या है, मेलामाइन। और उसका खास बात क्या है, वो फ्लेम रेसिस्टेंट होता है, उसमें आग नहीं पकड़ सकता, इसीलिए उस फाइबर का यूज़ करते हैं, उस प्लास्टिक का यूज़ करते हैं जो क्या होता है वैसे लोग जो फायर ब्रिगेड वगैरह में काम करते हैं। तो ये सारे हम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में देखा रिलेटेड टू प्लास्टिक।
So 3.6 plastic and the environment. Plastic का क्या रिलेशन है हमारे एनवायरनमेंट के साथ वो भी देखते हैं। सो, जब भी आप बाजार जाते हो, when we go to the market usually get things wrap in the plastic. या तो, या तो प्लास्टिक से देखोगे चीज़ें मिलेगी, जैसे आपके चिप्स हो गए और बहुत सारे जो फूड आइटम्स हो गए, और packed in polythene bags. तो या आपका शुगर हो गया, या आपका बहुत सारे चीज़ें हो गए, सपोज आपका चीनी वगैरह हो गया, या बहुत सारे स्नैक्स हो गए, बिस्किट्स हो गए, वो बेसिकली किस में आते हैं, प्लास्टिक में ही पैक किए हुए आते हैं। तो that is the reason why plastic waste keep getting accumulated in the home. तो इससे क्या है, बहुत सारी चीज़ें प्लास्टिक में आती जाती हैं, आती जाती हैं, आती जाती हैं। तो इससे हम उसके अंदर का चीज़, उसके अंदर का फूड तो कंज्यूम कर जाते हैं, उसके अंदर का जो एडिबल थिंग होता है, लेकिन जो रैपर्स होते हैं वो धीरे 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 ऐसे ही जमा होते जाती हैं और जो वेस्ट है, जो कचरा है, वो धीरे धीरे बढ़ते जाता है। ओके, तो ultimately plastic finds its way to the garbage. Disposal of plastic is a major problem. Why? तो इससे क्या है, प्लास्टिक क्या होता है, धीरे धीरे कचरे में तब्दील होते जाता है। जब किसी चीज़ का यूज ना हो तो वो बेसिकली हम उसे वेस्ट कंसिडर कर देते हैं, ठीक है। तो इसीलिए प्लास्टिक का डिस्पोजल करना, यानी उसको सही जगह फेंकना, उसको अच्छे से उसको एक प्रॉपर जगह पर फेंकना एक बहुत मेजर प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम, एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है। ऐसा क्यों है? Basically a material which get decompose, ऐसा मटेरियल जो कि डिकम्पोज, डिकम्पोज क्या होता है, पूरी तरह से सड़ जाना, गल जाना, ठीक है, नेचुरल प्रोसेसेस द्वारा। नेचुरल प्रोसेसेस क्या हो सकता है, बेसिकली रेनफॉल हो सकता है, या आप कह सकते हो बेसिकली सोइल का कोई प्रोसेस हो सकता है, या एक्शन बाय बैक्टीरिया। क्या आपको पता है जो प्लांट्स, एनिमल्स वगैरह के जो डेड रिमेन्स होते हैं उन पर बैक्टीरियाज अपना एक्शन दिखाते हैं, उसको डिकम्पोज करते हैं, ओके, और फिर वो क्या करते हैं, सोइल में पूरी तरह से मिक्सअप हो जाते हैं। तो ऐसे मटेरियल्स जिसमें क्या होता है, जो डिकम्पोज हो जाता है नेचुरल प्रोसेसेस द्वारा, उसको क्या बोलते हैं, बायोडिग्रेडेबल वेस्टेज। सो जो बायो, बायो मतलब क्या होता है, लिविंग, और डिग्रेड हो जाना मतलब पूरी तरह से उसमें मिक्स हो जाना, पूरी तरह से उसको डिग्रेड किया जा सकता है, उसको डिकम्पोज किया जा सकता है। तो ऐसे वेस्ट को क्या बोलेंगे, बायोडिग्रेडेबल। लेकिन इसका एकदम अपोजिट है नॉन बायोडिग्रेडेबल, यानी ऐसा मटेरियल जो कि ईजिली डिकम्पोज नहीं हो पाता है, किसके द्वारा, नेचुरल प्रोसेसेस के द्वारा। तो उस टाइप ऑफ मटेरियल्स को क्या बोलेंगे हम, that types of materials are known as non biodegradable materials. Okay, तो दो टाइप्स ऑफ मटेरियल्स देखिए हमने, एक है biodegradable, that is that can be decomposed by the natural processes of action of bacteria, वो है बायोडिग्रेडेबल, और दूसरा क्या है, that can not be easily decompose by the natural procedure, that is known as what, non biodegradable. अब देखते हैं लुक एट टेबल 3.3, 3.3 टेबल देखते हैं, इसमें क्या दिया हुआ है। चलो, तो what is source, source is एक कोई वेबसाइट है जिससे इसे लिया गया है, ओके। तो table 3.3 types of waste, approximate time taken to degenerate, nature of material. Okay, तो मटेरियल्स है जिसको सड़ने में कितना टाइम लगेगा और वो क्या बायोडिग्रेडेबल है या नॉन बायोडिग्रेडेबल। ओके, So peels of vegetable and fruit left over food stuff, बचा हुआ खाना या फलों या फूलों का छिलका एक से दो सप्ताह लगता है सड़ने में इसको, और ये बायोडिग्रेडेबल होता है। दूसरा पेपर, पेपर क्या होता है, दस से तीस दिन लगता है और ये क्या होता है, बायोडिग्रेडेबल होता है। तीसरा है कॉटन का कपड़ा, उसे या दो से पाँच महीने लगते हैं और वो क्या होता है, बायोडिग्रेडेबल होता है। चौथा है वुड, लकड़ियाँ, वो दस से पंद्रह साल लग सकते हैं सड़ने में और वो क्या होता है, बायोडिग्रेडेबल होता है। पांचवा है वुलन क्लॉथ, यानी जो गर्म के कपड़े होते हैं जो हम ठंडे के मौसम में पहनते हैं, वो सड़ने में कम से कम एक साल का समय लग सकता है, that is biodegradable. Tin, aluminium and other metal cans, जो मेटल के कैंस होते हैं वो क्या होता है, hundred to five hundred years. सोच सकते हो कितना टाइम है, इतना टाइम में आपके सात से आठ जनरेशन बीत सकते हैं। नॉन बायोडिग्रेडेबल, सो ये क्या है, non biodegradable. Plastic bag several years, इसका देखो यहाँ टाइम भी नहीं दिया गया है, पीरियड भी नहीं दिया है, इतना टाइम इसको मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं, लेकिन फिर भी ये पूरी तरह से डिकम्पोज नहीं हो पाता है। कौन, हमारा प्लास्टिक बैग। तो इसीलिए प्लास्टिक बैग का यूज़ हमें बहुत आसानी से करना चाहिए, सॉरी बहुत ही हम उसको क्या करना चाहिए, tin, aluminium and other material का उसको तो सौ साल से पाँच सौ साल लगते हैं, लेकिन जो प्लास्टिक बैग है हमारा वो क्या है, उसका यूज़ हमें क्या बहुत ही उसको देख के करना चाहिए, इन्वायरमेंट को का जो इको फ्रेंडली है वैसा टाइप्स ऑफ यूज़ करना चाहिए, यानी प्लास्टिक का हमें कम से यूज़ करना चाहिए, उसको रीयूज़ करना चाहिए और उसका रिसाइकल करना चाहिए, यानी ज़्यादा इधर उधर हमें प्लास्टिक के जो मटेरियल्स उसे नहीं फेंकना चाहिए और जितना कम से कम हो सके उतना प्लास्टिक बैग्स का यूज़ बेसिकली करना चाहिए, क्योंकि उसको डिकम्पोज होने में बहुत से साल लग जाते हैं। ओके, सो आगे देखते हैं। Since plastic take several years to decompose, तो जैसा कि हमें क्या दिया, प्लास्टिक बहुत सारे साल ले लेता है, किस लिए, डिकम्पोज होने के लिए, सड़ने के लिए। तो ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली नहीं हो सकता है, ठीक है, ये इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन करता है, ये बहुत साल लगाता है, ठीक है। Besides the burning process of synthetic fibres is quite slow that it does not get completely burnt easily. तो नेचुरल फाइबर्स के ऊपर या सिंथेटिक फाइबर का एक डिसएडवांटेज क्या है कि ये पूरी तरह से एक जलता नहीं है और जलता धीरे धीरे जलता है, ठीक है। और जब ये जलता है तो बहुत पॉइजनस फ्यूम्स, बहुत पॉइजनस स्मोक निकलती है और जो हम हमारे लिए भी डेंजरस हो सकता है और हमारे इन्वायरमेंट के लिए भी डेंजरस हो सकता है। सो, यही बहुत बड़ा हमारे लिए प्रॉब्लम है। सो, यहाँ क्या दिया हुआ है, एक यहाँ बॉक्स में कुछ दिया हुआ है, have you ever seen a garbage dump where animals are eating garbage. तो आपने एक गार्बेज का डंप यानी ऐसा जगह जहाँ बहुत सारे कचरे फेंके जाते हैं, एक बहुत बड़ा प्लेस होता है जहाँ सारे शहर वगैरह सारे लोकेलिटी के कचरे ले जाके फेंक दिए जाते हैं। सो, वहाँ क्या करते हैं, जो एनिमल्स होते हैं वो उसी गार्बेज में जाके खाना ढूंढते हैं और उसी में खाते हैं। और इस प्रोसेस में eating the food waste they swallow materials, तो इस इसके बीच क्या होता है, एनिमल्स ऐसे मटेरियल्स खा जाते हैं जैसे पॉलीथीन खा जाते हैं, बैग्स खा जाते हैं, रैपर्स खा जाते हैं फूड के साथ साथ। तो आप सोच सकते हो कि ये कितने जो परिस्थिति है कितनी बुरी हो सकती है। तो plastic material chokes the respiratory system of the animals. और जो क्या होता है, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या होता है जिससे वो सांस ले सकते हैं जो एनिमल्स, उसको ये ब्लॉक कर देता है और उसका लाइनिंग ऑफ स्टोमच को वो क्या करता है, उसमें चिपक जाता है और जिसके कारण क्या हो सकता है वो उनका डेथ भी हो सकता है एनिमल्स का। इसलिए जो क्या है बेसिकली Plastics है उनका इस्तेमाल बहुत ही सोच समझ कर बहुत ही सावधानी से करना चाहिए। The plastic bag carelessly thrown here and responsible for clogging the drains too. Sometimes we are very careless and throw the wrappers of chips, biscuits and other eatable things on the road or in the parks or in the picnic places. तो जो प्लास्टिक का केयरलेसली इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि उसका इस्तेमाल से वाटर भी पॉल्यूटेड हो सकती है, लैंड भी पॉल्यूटेड हो सकता है, एयर भी पॉल्यूटेड हो सकता है। बहुत सारे चिप्स के, बिस्किट्स के और बहुत सारे अलग अलग खाने वगैरह स्नैक्स के रैपर हम इधर उधर पार्क्स में, रोड में या पिकनिक करते समय इधर उधर फेंक सकते हैं, फेंक देते हैं। लेकिन इस ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, हमारे इन्वायरमेंट के लिए बहुत बड़ा पॉल्यूशन क्रिएट करता है। Should we not think twice before doing that. तो क्या ये करने के से पहले हमें दो बार नहीं सोचना चाहिए कि क्या हम प्लास्टिक के रैपर इधर यहाँ से ही फेंक रहे हैं। हालांकि that's despite of it is very very dangerous, we are throwing the wrappers of chips, plastics and other eatable things, snacks here and there. तो ये करने से पहले हमें ज़रूर सोचना चाहिए कि एज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हम अपने देश के एक जिम्मेदार नागरिक हैं। And what measures do you suggest to keep public places clean and free of plastic. और ये हमें कोशिश करना चाहिए कि हम अपने प्लेस को, अपने आसपास के लोकेलिटी को, अपने पूरे कंट्री को फ्री फ्री कर सके इस टाइप्स ऑफ वेस्टेज से। So avoid the use of plastic. हमें प्लास्टिक के यूज़ को कम से कम करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए और जितना हो सके उसे क्या करना चाहिए, मिनिमाइज करना चाहिए उसके यूज़ को। Make use of bags made up of cotton and jute. So इस, इसके बदले हम क्या कॉटन या जूट बैग्स का यूज़ कर सकते हैं, पेपर बैग्स का यूज़ कर सकते हैं। किसके बदले, प्लास्टिक के बदले। So the biodegradable and non biodegradable waste should be collected separately and disposed of separately. तो क्या होता है बेसिकली, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल हम एक साथ अगर कलेक्ट करें तो एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाते हैं और उसे ले जाके ऐसे ही फेंक दिया जाता है, तो उसको सड़ने में बहुत डिफिकल्ट होता है। लेकिन हमें क्या करना चाहिए, जो बायोडिग्रेडेबल है और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसको अलग अलग रखना चाहिए। ओके, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक स्कीम भी लॉन्च की थी, उन्होंने एक आइडिया भी प्रपोज किया था कि जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसको आप ग्रीन बिन में, ग्रीन डस्टबिन में कलेक्ट करो और जो नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसको आप ब्लू बिन में कलेक्ट करो। ठीक है, तो आप याद रखो, आप कहीं बाहर जाओ तो आपको दो टाइप्स ऑफ बिन देखे, ग्रीन और ब्लू। तो जो बायोडिग्रेडेबल हो जैसे वेजिटेबल पील्स या फ्रूट पील्स या आपका एडिबल फूड्स, उसको आप क्या करोगे, ग्रीन बिन में डालोगे, और जो नॉन बायोडिग्रेडेबल जैसे टिन कैंस, ग्लासेस, प्लास्टिक, उसको आप ब्लू बिन में डालोगे। ओके, सो आगे देखते हैं, आगे क्या दिया हुआ है कि practice this in your homes, can you suggest some the ways which can be contribution towards reducing the use of plastic material. तो आप घर पे सोचो कि आप कुछ तरीका लगा सकते हो, कुछ तरीका निकाल सकते हो कि हम प्लास्टिक के यूज़ को कम से कम कर सके और इसका क्या कर सके, प्लास्टिक के यूज़ को हम जितना मिनिमाइज हो सके उतना कर सके। तो इसके लिए बेटर है क्या है कि हम प्लास्टिक को रिसाइकल करें, उसको वेस्ट को, और एक ही प्लास्टिक को दूसरा उसका दोबारा यूज़ करें, नया प्लास्टिक का फॉर्मेशन करें और ज़्यादा प्लास्टिक को इन्वायरमेंट में ना लाएं। Most of the thermoplastic can be recycled. तो थर्मोप्लास्टिक क्या है, उसको रिसाइकल किया जा सकता है। तो make a list of item that can be recycle. तो आप ये एक्टिविटी कर सकते हो, आइटम्स का लिस्ट बनाओ जिसको हम आसानी से रिसाइकल कर सकते हैं। However, during recycling, certain coloring agents are added. This limits its usage, especially for shortage of food. तो ये क्या है, बहुत सारे कलरिंग एजेंट्स लगाए जाते हैं किसके लिए, फॉर द रिसाइकलिंग। तो ये हो सकता है कि थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस हो, लेकिन हमें कोशिश करना चाहिए कि इसको जब, जब तक हम यूज़ करें उसके बाद इसको रिसाइकल कर सके। और एक देश के हमारे एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, एक रिस्पॉन्सिबल मेंबर होने के नाते हमें फाइव आर प्रिंसिपल यानी फाइव आर सिद्धांत को फॉलो करना चाहिए। पहला है रिड्यूस, फिर आता है रीयूज, फिर आता है रिसाइकल, फिर आता है रेफ्यूज और फिर आता है रिकवर। एक एक करके इसको समझते हैं। रिड्यूस का मतलब क्या है? रिड्यूस का मतलब जितना कम हो सके उतना यूज़ करना। तो it is known as what? It is known as reduce, यानी जितना कम हो सके हम उतना प्लास्टिक से बने मटेरियल्स का यूज़ करेंगे। तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे बेसिकली रिड्यूस। ओके, दूसरा क्या? दूसरा है हमारे पास what the second which we are gonna deal with is second is reuse. तो रिड्यूस क्या है? जितना कम हो सके, जितना हम कम कर सके, जितना मिनिमाइज कर सके प्लास्टिक के यूज़ को उतना करना। दूसरा रीयूज, यानी एक ही चीज़ को ज़्यादा इस्तेमाल करना, एक से ज़्यादा बार। फॉर एग्जाम्पल अगर आप ले लो कि अगर आपके पास बॉटल्स है कोल्ड ड्रिंक्स के, तो उसको आप कुछ स्टोर करने में, जैसे ऑयल हो सकता है, वाटर हो सकता है, रख सकते हो, जैम्स के बोतल, केचप के बोतल, उसको आप बेसिकली घर में बहुत सारे जो आपके पल्सेस हो गए, ऑयल्स हो गए, या बहुत सारे जो आपका जो, जो किचन का जो बहुत सारे आइटम्स होता है उसको स्टोर करने में यूज़ कर सकते हो। फिर क्या है? रिसाइकल। रिसाइकल क्या है? एक प्लास्टिक को दोबारा उसको मशीन कुछ प्रोसेस करके उसको नया प्लास्टिक में कन्वर्ट कर देना और फिर उसको दोबारा यूज़ कर देना, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि नए प्लास्टिक बन, बनाने पे कम प्रेशर पड़ेगा और जो प्लास्टिक है उसी को हम दोबारा यूज़ कर पाएंगे बिना उसको डिस्पोज किए। तो इससे क्या होगा, जो प्लास्टिक है वो लिमिटेड क्वांटिटी में ही आ पाएगा और इन्वायरमेंट कम डिग्रेड होगा। फिर क्या आता है? रेफ्यूज़, यानी प्लास्टिक को मना कर देना। इसको हम पूरी तरह से तो रिफ्यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि प्लास्टिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन कॉमन कॉमन चीज़ें जैसे प्लास्टिक बैग्स के अलावा हम जूट बैग, कॉटन बैग्स या पेपर बैग का तो यूज़ कर ही सकते हैं। तो इन सारे मामले में हम प्लास्टिक बैग को रिफ्यूज़ कर सकते हैं। ओके, Now is recover. Recover का मतलब क्या है, हम प्लास्टिक से इतना ज़्यादा यूज़ कर चुके हैं हम कि प्लास्टिक में हम पूरी तरह से फंस चुके हैं, यानी प्लास्टिक के बिना हम अपने लाइफ को इमेजिन ही नहीं कर सकते। तो हमें प्लास्टिक का ऑल्टरनेटिव ढूंढना बहुत ज़रूरी है, यानी ऐसे ऐसे चीज़ें, ऐसे ऐसे मटेरियल जिसका हम प्लास्टिक के जगह पे इस्तेमाल कर सकें और जो हमारे इन्वायरमेंट को हानि भी ना पहुंचाए। तो this is that the five R principle that we have to follow for what, for stopping our nation, for stopping the uses of plastic. क्या है? Reduce, reuse, recycle, recover and refuse. ये आप थोड़ा अच्छे से पढ़ना, आपको एग्जाम में बेसिकली थ्री या फाइव मार्कर्स में क्वेश्चन आ सकता है। Fibre voice, do not throw plastic bag in the water bodies और इन द रोड। प्लास्टिक के बॉटल्स, प्लास्टिक के बैग को ना ही आप वाटर यानी पानी में डालें, ना ही रोड पर डालें। अगर पानी में डालते हो तो क्या होगा, जो वाटर के जो मराइन एनिमल्स हैं जैसे फिशेस हो गया, फ्रॉक्स हो गया या क्रोकोडाइल्स हो गए, वो इससे मर सकते हैं। रोड पर डालोगे तो काउज, बफलोस, कैटल इससे खा सकते हैं और ये वो उनका जो रिस्पिरेटरी सिस्टम है, श्वास जहाँ से लेते हैं, वो ब्लॉक हो सकता है और उनकी डेथ हो सकती है। Take a cotton carry bag और a jute carry bag while going to the shopping. जब आप शॉपिंग करें तो या कॉटन के या जूट के या पेपर के ही बैग लेके जाएं, प्लास्टिक के नहीं, जिससे ये मिनिमाइज हो सके प्लास्टिक का uses. Third is try to minimize the use of plastic materials. Example, plastic का कम से कम इस्तेमाल करें। फॉर एग्जाम्पल स्टील के लंच का इस्तेमाल करें प्लास्टिक के लंच के बदले। सो ये सारे जो बेसिकली कुछ फैक्टर्स है जिससे आप क्या कर सकते हो, प्लास्टिक के यूज़ को कम से कम कर सकते हो। So finally guys we are done with the chapter, we have finish the chapter now. Okay, so keywords देख लेते हैं। एक्रिलिक क्या है, टाइप ऑफ फाइबर्स है। Artificial silk that is rayon which is made from wool pulp. Nylon, nylon का एक type of fibre which is very light, very durable, very affordable. Plastic क्या है, it is also type of what, synthetic fibre. Polyester क्या है, poly means what, poly means many and ester means sweet smelling substance और बेसिकली फ्रूट। तो पॉलिस्टर क्या होता है, मेकिंग ऑफ क्लॉथ। पॉलीमर क्या है, poly means many and mer means parts. तो anything which is made up of many parts, the material is known as polymer. ठीक है, polythene, polythene is a type of plastic which is made up of many ethenes. Rayon क्या है, rayon भी is a type of synthetic fibres. Synthetic fibres क्या होता है, the fibres which are made up of chemicals और they are made in labs. तो टेराइलिन हमने देखा था, terylene is a very very famous type of plastic. Okay, thermoplastic हमने देखा, ऐसे प्लास्टिक जो क्या कर सकते हैं, दैट कैन बी मोल्डेबल, उसको दोबारा हम मेल्ट करके दूसरे शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं, वैसे प्लास्टिक को हम बोलते हैं थर्मोप्लास्टिक। दूसरा आता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, यानी ये ऐसा प्लास्टिक होता है जो एक बार शेप में आप डाल दो तो दूसरा शेप में कन्वर्ट नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल आपके जो स्विचेस हो सकते हैं घर वाले, या आपके जो फ्राइंग पैन का जो हैंडल होता है वगैरह वगैरह, तो ये आता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के अंदर। तो finally guys we are done with the our chapter, third chapter of class eight science, synthetic fibres and plastic. तो अगर आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, हम कोशिश करेंगे कि आपका डाउट वहाँ क्लियर कर सके।
तो अगर कोई आप अगर कोई इसमें आपको टर्म्स हो, कोई वर्ड्स हो जिसका आपको मतलब कोई डेफिनेशन चाहिए या समझ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में किसी और एजुकेशन रिलेटेड टॉपिक के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जाकर फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि क्लास एट के सारे के सारे सब्जेक्ट का आपको लेक्चर्स हमारे चैनल पे मिल जाएगा। अगर अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो जाके फटाफट से लाइक बटन को ठोक डालिए। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। Till then stay creative, keep learning and most of all have fun. Thank you for watching. See you again. Bye bye.